बैंकों के घाटे लगातार बढ़ते चले जा रहे हैं, बैंकों के एनपीए भी बढ़ते चले जा रहे हैं, बैंक की डूबत बढ़ती चली जा रही है। इन सबसे परेशान होकर अब सीबीआई द्वारा बैंकों के साथ धोखाधड़ी करने वालों के खिलाफ देशव्यापी अभियान शुरू किया गया है। इसके तहत एक साथ बयालीस एफआईआर दर्ज करते हुए जाँच एजेंसी ने देश भर के 190 स्थानों पर छापे मारे। सीबीआई के अनुसार बयालीस मामलों में बैंकों को 7200 करोड़ से अधिक का चूना लगाया गया। सीबीआई ने छापे में घोटाले संबंधित अहम दस्तावेज़ भी बरामद होने का दावा किया है। छापे की कार्रवाई एक साथ 16 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में की गई। इसमें सबसे अधिक महाराष्ट्र में अट्ठावन, मध्य प्रदेश में सत्तावन स्थान शामिल है। पंजाब में बठिंडा और गुरदासपुर सहित बत्तीस जगह शामिल हैं। पता यह भी चला है कि जिन कंपनियों के खिलाफ कार्रवाई की गई, उन्होंने बड़े पैमाने पर बैंकों के साथ धोखाधड़ी की है। सीबीआई की कार्रवाई में कुछ बड़े घोटालेबाज भी निशाने में रहे। इनमें भारतीय स्टेट बैंक की भोपाल शाखा को एक हज़ार दो सौ छाछठ करोड़ का चूना लगाने वाली मुंबई की कंपनी एडवांटेज ओवरसीज के खिलाफ भी कार्रवाई की गई है। इसके अलावा आईडीबीआई के नेतृत्व में 12 बैंकों के कंसोर्टियम से एक हज़ार तिरासी करोड़ रुपए लेकर कर्ज टकारने वाली चेन्नई की Surana industry Oriental Bank of Commerce की दिल्ली शाखा से दो सौ तेईस करोड़ का कर्ज लेकर दूसरी कंपनियों में स्थानांतरित करने वाले लालसंस ज्वेलर्स शामिल हैं। मुरैना में तो यूको बैंक के साथ धोखाधड़ी करने वाले निजी गोदाम के संचालक हैं। मुरैना में निजी गोदाम संचालकों ने बैंक मैनेजर के साथ मिली मिलीभगत करके चपरासी ड्राइवर के नाम की पर्चियों के सहारे खाली पड़े गोडाउन को भरा बताकर बड़ी राशि हड़प ली। इसके अलावा सीबीआई ने कानपुर की फास्ट इंफ्रास्ट्रक्चर एंड एनर्जी पर भी फर्जी दस्तावेजों के ज़रिए यूनियन बैंक ऑफ़ इंडिया से अड़सठ करोड़ रुपए लेने का आरोप लगाया है। कंपनी के निदेशक उदय जयंत देसाई सहित पाँच को आरोपी बनाया गया है। जेवीएम एग्रो ने भी फर्जीवाड़ा करके एक हज़ार छत्तीस करोड़ की धोखाधड़ी की है। कुल मिलाकर सीबीआई की इस कार्रवाई से पूरे देश में हड़कंप मच गया है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.